अधिवक्ताओं और उनके क्लर्कों के साथ व्यवहार करते समय सबसे विनम्र और शिष्टाचारपूर्वक व्यवहार अपनाएं। इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने अपने सभी अधिकारियों को निर्देश दिया। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कहा कि अधिवक्ताओं और उनके क्लर्कों के साथ व्यवहार करते समय सबसे विनम्र और शिष्टाचार पूर्वक व्यवहार रखें। पीठ ने अपने अधिकारियों और कर्मचारियों के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि वे विद्वान वकील और उनके क्लर्कों के साथ व्यवहार करते समय विनम्र, धैर्यवान और सम्मानजनक हों। हाईकोर्ट ने शिष्टाचार के महत्व और उन घटनाओं को रोकने पर जोर दिया जिनसे किसी भी कर्मचारी के अशिष्ट व्यवहार के संबंध में शिकायतें हो सकती हैं। रजिस्ट्रार जनरल ने निम्नलिखित निर्देश जारी किए हैं। इस हाईकोर्ट के विभिन्न अनुभागों के सभी अधिकारियों कर्मचारियों को विद्वान वकील और उनके क्लर्कों के साथ व्यवहार करते समय सबसे विनम्र और शिष्टाचार पूर्वक व्यवहार अपनाने का निर्देश दिया जाता है। विद्वान परामर्शदाता उदार वर्ग हैं जो समाज के गरीब और वंचित लोगों का प्रतिनिधित्व उन्हें न्याय दिलाने के उद्देश्य से करते हैं, इसलिए उनके उनके साथ धैर्य और अत्यंत सम्मान के साथ व्यवहार किया जाना चाहिए। सभी अधिकारियों कर्मचारियों को विद्वान वकील के साथ विनम्रता से व्यवहार करना चाहिए और उनके तरीके और शिष्टाचार में उचित विनम्रता झलकनी चाहिए। इस संबंध में सभी रजिस्ट्रार, संयुक्त रजिस्ट्रार यानी पर्यवेक्षी प्राधिकारियों को निर्देशित किया जाता है कि वे अपने पर्यवेक्षी नियंत्रण के तहत अनुभागों में ब्रीफिंग सत्र आयोजित करें ताकि सभी अधिकारियों कर्मचारियों को सही शिष्टाचार और तरीके के साथ विद्वान अधिवक्ताओं और उनके क्लर्कों को धैर्यपूर्वक और शांति से संबोधित किया जा सके। सभी संबंधितों को यह सुनिश्चित करने के लिए ईमानदारी से प्रयास करने का निर्देश दिया जाता है कि ऐसी कोई घटना न हो जहां विद्वान वकील को किसी कर्मचारी की अशिष्ट व्यवहार के संबंध में शिकायत करनी पड़े। उपरोक्त के मद्देनजर पीठ ने न्यायालय के सभी अधिकारियों कर्मचारियों को उल्लिखित आदेश का कड़ाई से अनुपालन सुनिश्चित करने का निर्देश दिया। ऐसे ही जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।